हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर टेन मेंसुरेशन एक्सरसाइज 10.1 से क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, find the side of the square whose perimeter is twenty metre. तो एक स्क्वायर जिसका पेरीमीटर ट्वेंटी मीटर है, इस स्क्वायर की साइड फाइंड करनी है। तो हमें यहाँ पर स्क्वायर की साइड फाइंड करनी है और पेरीमीटर दिया गया है ट्वेंटी मीटर। तो देखिए perimeter of the square is equal to twenty metre, square का पेरीमीटर दिया गया है ट्वेंटी मीटर। अब हमें फाइंड करनी है side of the square, square की साइड फाइंड करनी है। तो देखिए जब स्क्वायर का पेरीमीटर दिया गया हो और स्क्वायर की साइड फाइंड करनी हो तब हम पेरीमीटर को फोर से डिवाइड कर देते हैं। देखिए फोर से क्यों डिवाइड करते हैं, क्योंकि स्क्वायर की क्या होती है, फोर साइड्स होती हैं और सभी फोर साइड्स इक्वल होती हैं, तो फोर से डिवाइड करेंगे। तो पेरीमीटर क्या है, ट्वेंटी अपॉन में फोर, ठीक है। अब देखिए ट्वेंटी और फोर ये दोनों फोर से डिवाइड हो रहे हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, क्या आया फाइव मीटर। तो स्क्वायर की साइड क्या है, five metre. Question number ten देखिए, the perimeter of a regular pentagon is hundred centimetre, how long is its each side. दिया गया है कि एक रेगुलर पेंटागन का पेरीमीटर हंड्रेड सेंटीमीटर है, तो हमें इसकी हर एक साइड की लेंथ बतानी है क्या है। देखिए रेगुलर पेंटागन क्या होता है, ऐसा पेंटागन जिसकी फाइव साइड्स होती हैं और सभी फाइव साइड्स जो है वो इक्वल होती हैं, वो क्या होता है रेगुलर पेंटागन। तो अब यहाँ पर हमें रेगुलर पेंटागन का पेरीमीटर दिया गया है, हमें इसकी साइड्स फाइंड करनी है। तो perimeter of regular pentagon is equal to hundred centimetre. Regular pentagon का पेरीमीटर दिया गया है हंड्रेड सेंटीमीटर। अब हमें क्या फाइंड करनी है, side of regular pentagon, regular pentagon की साइड फाइंड करनी है। तो देखिए जब रेगुलर पेंटागन का पेरीमीटर दिया गया और साइड फाइंड करनी हो तब हम पेरीमीटर को फाइव से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि रेगुलर पेंटागन में फाइव साइड्स होती हैं और सभी फाइव साइड्स इक्वल होती है, इसलिए फाइव से डिवाइड करेंगे। तो पेरीमीटर क्या दिया गया है, हंड्रेड अपॉन में फाइव। अब देखिए हंड्रेड और फाइव ये दोनों फाइव से डिवाइड हो रहे हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। हंड्रेड को फाइव से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, फाइव टू ज़ा टेन एंड ज़ीरो, तो क्या आया twenty metre. So side of the regular pentagon is equal to twenty metre. Regular pentagon की हर एक साइड की लेंथ क्या है, ट्वेंटी मीटर। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.